मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. इस वक्त मौजूद है हम मुम्ब्रा के MM वली पर। आपको बता दें कि ठाणे महानगर पालिका की जो उर्दू स्कूल है घर क्रमांक 7, दरअसल ये इमारत आप देख रहे हैं, इस इमारत में 13 स्कूलें जो है चलती है। सुबह के वक्त जो है 6 और शाम के वक्त 7 स्कूल यहाँ पर चलती है। लेकिन आपको बता दें कि इस स्कूल की जो है कंडीशन वो बेहद ही ख़राब है। आज MIM party के SaifPathan, जावेद सिद्दीकी और लिसान अंसारी, इस तरह के तमाम जो है MIM party के कार्यकर्ताओं ने इस स्कूल का जो है दौरा किया। खासतौर पर आपको बता दें कि स्कूल में कुछ बच्चे जो है वो ज़मीन पर भी बैठ के पढ़ते हुए दिखाई दिए हैं और पर स्कूल में टीचरों की कमी भी नज़र आई है। जो खिड़की वगैरह है उनके कांच भी जो है टूटे हैं। और ख़ासतौर पर यह भी आपको बता दें कि स्कूल में जो बाथरूम है उसके जो ऊपर छत का जो स्लैब है वहाँ से जो है पानी भी टपक रहा है और गंदा पानी टपक रहा है। और पानी की भी जो है ऐसा बताया जा रहा है कि पानी की भी यहाँ पर किल्लत है। लेकिन इसी उर्दू स्कूल का जो 9वीं और 10वीं का जो स्कूल है उर्दू का, ये आप देख रहे हैं तस्वीरों में, यहाँ पर इस स्कूल की भी हालत काफ़ी ख़राब है। और जो मैदान था बच्चों को खेलने के लिए, वहाँ पर कुछ मशीनें लगाकर वो घास वगैरह जो है काट दिया गया। वहाँ बारिश का पानी भरा हुआ है जिसकी वजह से बीमारी भी बच्चों को लग सकती है, बीमारी भी फैल सकती है। और जो स्कूल है, जो क्लास है, उन क्लासों के जो है दरवाजे, सब दरवाजे टूटे हुए हैं। यहाँ तक कि एक रूम ऐसा है जिसमें तमाम बुक्स वगैरह रखी हुई हैं, लेकिन उसका दरवाज़ा है ही नहीं, खुला पड़ा हुआ है। कभी भी कोई भी चोर आकर उन किताबों को उठाकर लेकर जा सकता है। लेकिन आप कहेंगे कि मुम्ब्रा का जो उर्दू स्कूल है, इनकी कंडीशन जो बेहद ही खराब है। और ख़ास तौर पर जो कंप्यूटर सिखाने के लिए बच्चों को यहाँ पर टीचर्स वगैरह रखे गए हैं, वो टीचर्स जो है बच्चों को कंप्यूटर जो है वो टीवी में सिखाते हैं, यानी प्रैक्टिकली जो है बच्चों को सिखाया नहीं जा रहा है कुछ। यानी बता दें कि आपको कुछ भी बंदोबस्त इस TMC के उर्दू स्कूलों में बिल्कुल है ही नहीं। और इस पर ज़्यादा जानकारी जो MIM party के कार्यकर्ता SaifPathan, लिसान अंसारी, जावेद सिद्दीकी और शाह आलम, इस तरीके के तमाम लोग जो यहाँ पर स्कूल पर आए थे, जो स्कूल के मैनेजमेंट है उन लोगों से बातचीत की, उसके बाद स्कूल का दौरा किया, बच्चों से भी बातचीत की। क्या कुछ उन लोगों ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा है, हम आपको सुनाते हैं। SaifPathan, आज MIM party के सभी लोग, शाह आलम भाई, लिसान और जितने भी कार्यकर्ता हैं, जावेद भाई, ऐसे सब लोग TMC के उर्दू स्कूल का दौरा किए। क्या क्या यहाँ पर खामियां निकली है, क्या क्या आपने देखा, बच्चों से भी बातचीत की है, क्या है पूरा मामला?
देखिए, हम लोगों को काफ़ी यानी कंप्लेंट्स आ रही थी कि यानी TMC में कोई भी यानी बच्चों लोग को जो फैसिलिटीज़ मिलती है वो नहीं दी जा रही। स्पेशली जो हमारी यानी उर्दू स्कूल्स है उसके लिए आज हम लोगों ने दौरा किया। हम लोग यानी बहुत जल्द यानी एजुकेशन मिनिस्टर से मुलाकात करने वाले हैं, तो हम उसके लिए सर्वे पे आए थे और बहुत सी यानी चीज़ें हमको जो पता चली, बहुत अफसोसजनक है कि यानी हमारे शहर में TMC school run हो रही है, हमारे शहर में उर्दू स्कूल रन हो रही है और उसकी फैसिलिटीज़, उसमें टीचर्स की कमी, उसमें बच्चे लोग का जो ड्रॉप आउट रीजन है वो जान करके भी अफसोस हुआ कि यानी इतने बड़े शहर में आप सोचो कि सिर्फ दो जगह उर्दू स्कूल है, एक हमारे मुम्ब्रा में है, मुम्ब्रा देवी रोड पर, और एक ये शिमला पार्क में जहाँ हम खड़े वहाँ इसका एक क्लास इसकी यानी आइडियल मार्केट में चालू की गई है। यानी उसका बहुत अफसोस हो रहा है कि इतने बड़े शहर में दो उर्दू स्कूल, जो एरिया जो मशरा उर्दू स्कूल की तहजीब जाना जाता है, यानी उर्दू लैंग्वेज की तहजीब जाना जाता है, सब लोग हमारे में ज़्यादा उर्दू पढ़े पहले, हमारे जितने भी यानी मेरे खुद पेरेंट्स उर्दू मीडियम से पढ़े हुए, तो आज वो बच्चों को कैसा तालीम देंगे घर पर? अगर आप यानी उर्दू स्कूल सब तरफ से हटा करके ये दो जगह रखोगे, बच्चे उर्दू सीखने के लिए टीचर्स हमको पता चला यहाँ पर कि बच्चे कोई अमृत नगर से आ रहा है यहाँ, कोई संजय नगर से आ रहा है शिमला पार्क में, कोई कल्याण फाटा से आ रहा है, कोई शिबली नगर से आ रहा है, दहीसर मोरे से आ रहा है। आप बताएं आज बच्चे म्यूनसिपैलिटी स्कूल क्यों जाते हैं? क्योंकि उनके पास education, high education private school में लेने के लिए खर्चा है, वो अखराजात एफर्ट नहीं कर सकते। तो क्या वो रिक्शा भाड़ा एफर्ट कर सकते हैं? वो पैदल आ रहे, यानी उनका दिन ऐसी पैदल आने जाने में चला जाता होगा। वो बच्चे के दिल से पूछे क्या होता होगा, और वही एक कहीं ना कहीं ड्रॉप आउट का रीजन भी बन रहा है। तो उसके लिए आज हमने सर्वे किया था, हम मांगनी करेंगे कि हमारे शहर में हर एक एरियाज में स्कूल जो जो रिजर्वेशन प्लॉट जो यानी बिल्डर लोग कब्जा कर रहे हैं, जो ये हो रहे हैं, उस पर यानी स्कूल तामीर की जाए, वो रिजर्वेशन प्लॉट्स हमारे छीने जाए वापस, जिस पर अभी तक कब्जे नहीं हुए वो वापस लिए जाए, उस पर यानी स्कूल्स बनाए जाए और उर्दू स्कूल ज़्यादा से ज़्यादा बनाए जाए, ज़्यादा से ज़्यादा बनाए जाए।
स्कूलों के जो हालात है वो काफ़ी ख़राब है, पानी टपक रहा है और कुछ बच्चे जो है वो ज़मीन पर बैठे हुए भी दिखाई दिए हैं।
जी उसकी हम लोगों ने बात की। देखिए कि एक आरटीई के थ्रू जो एडमिशन्स होते हैं उनके लिए एक स्पेशल से टीचर्स अपॉइंट करके, उनके लिए स्पेशल से क्लास अपॉइंट करके यानी बच्चों को तालीम दी जानी चाहिए। लेकिन वो बच्चों का शायद यहाँ पर अरेंजमेंट नहीं हो पाया। जैसा मैं बताया ना कि बहुत सी प्रॉब्लम्स है, अभी आपने देखा होगा बहुत से बच्चों को तो अभी तक यूनिफॉर्म भी नहीं मिला है। तो ऐसे बहुत से प्रॉब्लम्स है जिस पे बात हुई, इंशाअल्लाह ताला उस पर हम बात करेंगे, हम पेपर के थ्रू बात करेंगे। आज तो हमने सर्वे किया है, इंशाअल्लाह ताला उस पर बात करके यानी हम लोग वहाँ पर अपनी मांगनी करके और जितना सुधार हम हमारी तरफ से ला सकते हैं हमारे शहर के लिए, हम वो लाने की कोशिश करेंगे।
अच्छा, पानी टपक रहा है, पूरा छत लीकेज है, स्लेब लीकेज है, ऊपर का क्लासरूम में बच्चे बैठे बोल रहे कि यहाँ भी पानी टपक रहा है। ये बाजू की 9वीं और 10वीं की जो उर्दू स्कूल है इसकी भी खस्ता हालात है, दरवाजे सब टूट गए हैं, जिसमें बुक रखी हुई है उसके भी दरवाजे टूटे हुए हैं, सब खुला पड़ा हुआ है इसे।
सब दरवाजा, यही तो यानी शर्म की बात है हमारे लिए। पर्सनली मैं सब कहूँगा कि इस शहर के जहाँ पर यानी जो 70-80% जो नगर सेवक है यहाँ के वो मुस्लिम्स है, और वहाँ उर्दू स्कूल ने और जो उर्दू स्कूल है उसकी हालत देख करके आज हम लोगों को शर्म आ रही है कि आप महासभा में या आप कहीं पे भी क्या बात करते होगे। एक हमारा एक नगर सेवक लड़ लड़ के अंदर कितना लड़ेगा, कितनी फाइट करेगा, जितना वो अपने तौर से कर सकता है। आपने देखा होगा कि कैसा सर उनको बता रहे थे कि आप फिर भी सपोर्ट करते हो भाई, आपसे बहुत हेल्प मिल जाती, लेकिन बाकियों का क्या, बाकी क्यों मुंह में यानी मूंग डालकर बैठे हुए? क्या तुम्हारे शहर के बच्चों को तालीम भी सही से नहीं दी जा रही, बच्चों की यानी क्लासेस में दरवाजे तक नहीं है। वो हम गए, वो 1000 बच्चों के करीब वो एक फ्लोर पे बच्चे पढ़ रहे, वहाँ पर 1200, 3 स्कूल है वहाँ पर, और वहाँ पर एक टॉयलेट है जो ऊपर से पानी टपक रहा है, नीचे पूरी गंदगी है, यानी क्लीनिंग नहीं है, टॉयलेट का ही टपक रहा है, बच्चों को कैसा दोगे?
और वो पानी भी टॉयलेट का ही पानी है।
अभी हमने यहाँ पे बाजू में जो सेकेंडरी स्कूल में जाके हमने देखा 9th और 10th के, वहाँ पर मैदान के अंदर पानी भरा हुआ है। अरे साफ पानी, आपको भी पता है कि साफ पानी में डेंगू बनता है, डेंगू के मच्छर बनते हैं। क्या वो बच्चे सेफ है? क्या बच्चों को बीमारी के उसमें नहीं होगा जरा? तो ये सब पे कब बोलोगे आप? कब यानी आप सुधार के लिए बात करोगे? कब यानी ज्यादा स्कूल बनाने की बात करोगे कि आप यानी शहर में और स्कूलें लाए जाए? क्योंकि देखिए हमारे भी यानी पहले या बहुत से लोग आज जितने भी यानी म्यूनसिपालिटी ऑफिसर देखिए बड़े बड़े जगहों पे आप जो देखोगे ना, जो अहदेदार होगे ना, कहीं ना कहीं वो म्यूनसिपालिटी स्कूलों से पढ़कर आए हुए हैं। अच्छी तालीम, अच्छा स्तर वहाँ मिलता है। लेकिन आज हम लोग कहाँ हैं, हमारा शहर कहाँ जा रहा है? यहाँ पर जो इसके सुधार के लिए जो पैसे आते हैं उसमें गबन, जो बनाने के लिए पैसा आते हैं उसमें गबन, जो बच्चों के लिए आज मैं बोल रहा हूँ अगर बच्चों को ड्रेस नहीं मिला अभी तक तो इस पर बहुत फिक्र की बात है कि वो ड्रेस के कहाँ गया, क्योंकि TMC तो लाई हो गया ना, बजट तो पास हुआ रहेगा, फंड आया होगा, गया कहाँ फंड?
फंड आता है, मतलब वो गबन हो जाता है।
ये सब बहुत फिक्र करने की बात है। उसी के लिए तो आज हमने सर्वे किया।
सर अभी हम लोग ने बात की इंफ्रास्ट्रक्चर की, अभी हम लोग बात करेंगे यहाँ का जो मेन कोर इशू है, जो यहाँ पर टीचर्स की बहुत कमी है। टीचर्स की कमी ऐसी है कि सर कम से कम अगर 200 टीचर्स की रिक्वायरमेंट है तो वहाँ पर 100 110 ही टीचर है, कम से कम 80 70-80 टीचर्स की कमी है यहाँ पर, 72 टीचर्स की कमी है।
72 कम है।
एक बहुत बड़ा मेजर इशू है। कचरे के लिए 2 करोड़ 3 करोड़ रुपया फंड पास हो जाता है, लेकिन यहाँ पर कहना है कि टीचर्स के लिए सिर्फ 1 ही करोड़ का फंड दे रहा है और उसके आगे मतलब आगे पास नहीं हो रहा। तो इसके ऊपर क्या बताएंगे आप?
देखिए मैं वही कहना चाहता हूँ कि अगर ये लोग ये बताते कि इनको टीचर्स नहीं मिल रहे, तो पहले मैं करेक्ट करूँ कि मुम्ब्रा शहर के अंदर हजारों की तादाद में टीचर है। यहाँ बीएड कॉलेज, डीएड कॉलेज है, यहाँ से टीचर्स बन के निकल रहे जो हमारे शहर के बाहर जाकर के पढ़ाई कर रहे हैं।
एग्जैक्टली बन के निकल रहे हैं।
अगर आप लोग को टीचर्स की कमी है तो आप कॉल करिए, देखिए हजारों की तादाद में आपको फॉर्म्स आएंगे और इंशाअल्लाह ताला अच्छी टीचर्स मिलेगी जो यहाँ पर तालीम दे सकती है। आप वहाँ पर ध्यान नहीं दे रहे। आपने कहा कि 1 करोड़ रुपया फंड आता है, और तो वही हमारी भी तो वही शिकायत है कि यानी रोड के नाम पे आप 20-20 करोड़ रुपए का फंड लाते हो, गबन कर लेते हो। गटर नालों के नाम पे हर महीने 2 महीने में सुनने में आता है कि यहाँ पर फंड आया, गबन हो गया। आज यहाँ पे स्कूलों के अंदर यानी अगर वो फंड की जरूरत है, टीचर्स के लिए जरूरत है या इसकी दुरुस्ती के लिए, तो वो फंड्स किधर है, उस पर क्यों ध्यान नहीं दिया जा रहा, वो बजट को क्यों नहीं बढ़ाया जा रहा है? तो उस पर भी हमारी बात होगी इंशाअल्लाह ताला। और जो 72 टीचर्स का जैसे हमको मालूम पड़ा कि नियर अबाउट 70 टीचर्स की कमी आज भी है यहाँ एक स्कूल के अंदर, तो हम लोग इंशाअल्लाह ताला इस पर बात करेंगे कि टीचर्स को किस तरीके से बढ़ाया जाए, हम प्रशासन से इसकी मांग करें।
एक और एक इशू है कि सर जब मेजरली अगर आप कोई भी मुम्ब्रा के बाहर की बात करूंगा, अगर आप जाएंगे कोई भी TMC school के अंदर देखेंगे तो एक ही स्कूल के अंदर एक से दो स्कूल, वो भी दो शिफ्ट में चले जाती है, मॉर्निंग एंड इवनिंग। लेकिन ये एक वाहिद स्कूल है जिसके अंदर एक स्कूल के अंदर 13-13 स्कूल बनी हुई है, मतलब एक बिल्डिंग में 13 स्कूल बनी है। तो ये मतलब इन लोगों के जो स्टाफ है, इन लोगों के जो टीचिंग स्टाफ है और यहाँ के जो बच्चे हैं, ये सबके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है कहीं ना कहीं। तो आपको लगता है कि ये सही चीज़ है, एक सही डिसीजन है?
उसका देखिए पिछले जो रिजल्ट आया है यहाँ पर एसएससी का ना, वो उसमें बहुत बड़ा ड्रॉबैक देखने मिला हम लोगों को। बहुत सोचने वाली बात है वो भी कि 600 बच्चों ने यहाँ से अपीयर किया 9th और 10th में, और उसमें से यानी 113 बच्चे फेल हुए हैं, नियर अबाउट 21% जो उनका फेल का रिजल्ट आया है, जो बहुत फिक्र की बात है। प्राइवेट स्कूल में जाओगे आप तो वो 1% 2% से ज़्यादा नहीं होता है। तो और यहाँ का भी रिजल्ट बहुत अच्छा आता था, यहाँ से भी 97 98% रिजल्ट आता था। अब अगर वो टीचर की कमी की वजह से कहीं वो उस पर इफेक्ट हो रहा है तो उस पर प्रशासन को बहुत बहुत यानी गंभीरता से सोचना होगा और उसकी यानी कमी को पूरी करना होगा ताकि बच्चों का मुस्तकबिल ना खराब हो, फ्यूचर ना खराब हो।
तो फ्यूचर खराब हो जाता है।
शाह आलम भाई, आप लोग यहाँ पर दौरा किए थे, कुछ ऐसी जानकारियाँ बता रहे थे कि शायद यहाँ पर कोई कॉलेज खुलने वाला है और वो भी प्राइवेट में जाएगा। क्या अभी बातचीत हुई अंदर आप लोगों की, क्या है मान?
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आप लोग ने हम लोग को भी एक वो चल रहा था माहौल, लोग सुनने में आप उमर चल रहा है कि ये स्कूल के अंदर एक कोई कॉलेज है, उसको प्राइवेटेशन कर रहे हैं कि स्कूल, तो मतलब क्या मुम्ब्रा शहर ही पूरे थाना महानगर पालिका के पास कोई चीज़ नहीं मिली, सिर्फ मुम्ब्रा ही मिला, हर चीज़ प्राइवेटेशन, कचरा प्राइवेटेशन और लाइट प्राइवेटेशन, हॉस्पिटल प्राइवेटेशन, आज स्कूल भी प्राइवेटेशन। हमने ये सुना, इसलिए हम स्कूल में आए थे। तो स्कूल के लोगों से जब हमारी बातचीत हुई तो उन्होंने कहा कि अभी ऐसा कोई हमारे नॉलेज में ये बात नहीं आई है, तो हम लोग ये स्कूल में पता करने के लिए आए थे। अगर जैसे प्राइवेट करना चाहते तो मैं ये एक कॉलेज बनाए, तो अगर थाना महानगर पालिका कॉलेज बनाए तो हमें बहुत खुशी है कि हमारे महानगर पालिका मुम्ब्रा शहर के लोग बच्चों के लिए एक अच्छा स्टेप उठा रही है कि फ्री कॉलेज पढ़ेंगे बच्चे, गरीब बच्चे भी पढ़ाई कर सकते हैं। जैसे कि आपको मालूम है आज हिंदुस्तान के अंदर दो ही चीज़ सबसे महंगी है, एक मेडिकल, एक एजुकेशन, ये दोनों महंगी चल रही। तो मेरी प्रशासन से ये मांग है और खासकर अपने कमिश्नर साहब से कहना चाहता हूँ कि जो आप लोग स्मार्ट सिटी के नाम पे बजट खर्च कर रहे हैं ना, तो सबसे पहले इसके ऊपर जो बेसिक चीज़ है उस पर खर्च किया जाए, उसके लिए बजट बनाया जाए कि स्कूल है, हॉस्पिटल है, जो आम गरीब लोगों को सुविधा दे सके सरकार। मेरी ये मांग है कि इस तरीके का काम होना चाहिए, ना कि स्मार्ट सिटी पे खर्च। अभी जिस तरीके का बजट बता रहे, आज 6 महीना स्कूल का चालू होके हो गया, अभी तक इन बच्चों के स्कूल के यूनिफॉर्म नहीं मिल पाए, बच्चों को स्कूल को यूनिफॉर्म नहीं मिल पाए। तो पहले सरकार को ये चाहिए, प्रशासन और कमिश्नर साहब को ये चाहिए कि पहले स्कूल के अंदर ध्यान दे, क्योंकि बेसिक चीज का 50,000 की आबादी जिस इलाके में रहती, सरकार का वहाँ कहना है कि हम स्कूल बनाए, तो हमारे यहाँ तो 15 किलो, 10 किलो, 3-4 किलोमीटर का हमारा मुम्ब्रा है, 12 लाख की आबादी, आप देख लोगे कितने स्कूल है, एक स्कूल के अंदर 13 स्कूल चल रही है। तो हम ये चाह रहे हैं कि जहाँ रिजर्वेशन
उस हिसाब से तो फिर हर वार्ड वार्ड में उर्दू स्कूल होनी चाहिए।
हर वार्ड में नहीं, हम ये नहीं बोल रहे कि हर वार्ड में, देखिए
है?
होना चाहिए, होना चाहिए,
हाँ, 50,000 लोग तो है ना हर वार्ड में।
हम आपको बता रहे हैं, हाँ, जहां पे भी थाना महानगर पालिका इसके रिजर्वेशन प्लॉट है स्कूल के, वहां तो कम से कम एटलीस्ट स्कूल बनाए,
फिर
आबादी के हिसाब
वहां आबादी के। आप सिल फाटा, कल्याण फाटा 2.5 किलोमीटर 3 किलोमीटर से जो गरीब बच्चे कितने पैदल आ रहे हैं, आपने देखा, खुद से देखा। हमने इसलिए आप लोग को लाया कि देखो आप खुद, हम किसी पे इल्जाम नहीं लगा रहे। हमारी ये मांग है कि थाना महानगर पालिका या सरकार इस चीज के ऊपर गंभीरता से काम करे, गरीब बच्चों को जो शिक्षा होना चाहिए आज हमारे देश क्या कह प्रधानमंत्री कहते हैं, क्या कह रहे हैं, बच्ची बताओ बच्ची पढ़ाओ। तो उसी तरीके से हम ये चाह रहे हैं कि हमारे मुम्ब्रा शहर के अंदर जो गरीब है उनके भी बच्चे पढ़े। सरकारी म्युनिसिपैलिटी स्कूल से पढ़ के बच्चे एक से एक बच्चे निकले, म्युनिसिपैलिटी से बच्चा पढ़ गया, हमारे यहाँ रसीद कंपाउंड IAS लड़का निकला। तो हमारे स्कूल के अंदर सिर्फ आपको एक ही चीज़ करना है कि आपका जो बजट है, जो नौकरी इस वक्त नहीं दी जा रही टीचरों की, उसकी भर्ती आप करें। जिस दिन आपने भर्ती टीचरों के लिए ना, म्युनिसिपैलिटी स्कूल हाई जो प्राइवेट स्कूल है ना, उससे अच्छा एजुकेशन पढ़ाई करके और बच्चे यहाँ से निकलेंगे। लेकिन सबसे ज़रूरी है कि हमको टीचरों की नियुक्ति करना जरूरी है। और 9th और 10th आपको मालूम है, 8, 9, 10 के अंदर लैब लगता है, प्रैक्टिकल होता है। ये हमारा 9, 10 के क्लासेस चल रही है, इनके पास एक लैब है ही नहीं। अब ये जब बच्चे 10 का एग्जाम देंगे, जब प्रैक्टिकल होगा, वो क्या करेंगे, उनको कहाँ से मार्क्स मिलेगा ये? तो हम ये चाह रहे हैं कि इसको जल्द से जल्द 9, 10 के अंदर जो कंप्यूटर है और जो साइंस की लैब है वो चालू करना चाहिए। इसके ऊपर प्रशासन को ध्यान देना चाहिए।
जैसे कि हमारे सदर कलवा विधानसभा के हमारे अध्यक्ष SaifPathan ने ये जो एजुकेशन के ऊपर इन्होंने काफ़ी दिनों से रिसर्च कर रहे थे, आज हमारे पास जो है इन्होंने एजुकेशन के ऊपर जो भ्रष्टाचार किया सारे सबूत हमारे पास आ गए हैं। हम कायदा के ऊपर काम करते हैं। इंशाअल्लाह इनकी जो मुम्ब्रा शहर में एजुकेशन के बारे में जो हम लोग आज आवाज़ उठाए तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द।
वो रिजर्वेशन प्लॉट बताओ ना अलमास का जो आपका है,
हाँ, अलमास का देखो जो एक कोरोना की महामारी, जैसे इन्होंने कहा था कोरोना की महामारी में लोग ये हो गया, फंड नहीं है। एक मंत्री ने कहा भी था कि कोरोना की महामारी में फंड नहीं है इसलिए काम नहीं है। उन्होंने तो अपनी सफाई दी है, लेकिन मैं उनको आपके न्यूज़ के माध्यम से बताना चाहता हूँ जो ये आपको अलमास कॉलोनी ये घास वाला कंपाउंड में जो एक रिजर्वेशन जगह थी, उसमें कोरोना की महामारी के टाइम पे प्राइवेट बिल्डर लोगों ने कब्जा करने के लिए उसमें गार्डन बनाया गया।
अलमास स्कूल का रिजर्वेशन।
आप लोगों को सबको पता है, हमारे पास उसका भी हाई कोर्ट से पूरा नोटिस आ चुकी है। वहाँ बच्चियों के लिए रिजर्वेशन जगह पे स्कूल था। तो मैं उन सत्ताधारियों को बताना चाहता हूँ, ऐसा तुम भ्रष्टाचार करेंगे तो हमारे शहर में एजुकेशन नहीं, जैसे हमारे शहर के नहीं पूरे देश के प्रधानमंत्री जी कहते हैं बेटी बचाओ देश बचाओ और ये बचाओ, लेकिन जब एजुकेशन नहीं है तो उसके लिए हमारी प्रशासन से कायदा के ऊपर, कानून के ऊपर हम बात करेंगे। और जैसे कि आप बताएं सिलफाटा हो गया, आपको अमृतनगर हो गया, यहाँ पे स्कूल होना चाहिए क्योंकि वहाँ के बच्चे यहाँ आने के लिए बहुत तकलीफ होती है। आज हमारे सदर ने पूरा स्कूल का जो दौरा किया, वहाँ पे ये मालूम हुआ कि बच्चे सब पैदल गरीब लोग आते हैं। ये भाई थाने महानगर पालिका में बच्चे क्यों पढ़ते हैं?
इसलिए पढ़ते हैं कि उनकी जो स्थिति है उनके माँ बाप की वो बराबर नहीं है, इसलिए सरकार ने उनको पढ़ने के लिए, एजुकेशन के लिए स्कूलें बनाई। तो उसके ऊपर ध्यान कब होगा? तो इस बारे में इंशाल्लाह हमारे सदर साहब ने अभी सबूत के आधार पे इस बारे में गंभीरता से लेते हुए जो एजुकेशन शिक्षा मंत्री है उसको हम मुलाकात करेंगे। हमारे शहर में जो स्कूल की परेशानियां हैं आज देख सकते हैं, वो स्कूल की परेशानियां को हम लोग इंशाल्लाह जरूर करेंगे।
जावेद भाई ने आपको बताया था कि घास वाला कंपाउंड में जो ज़मीन थी वो स्कूल लड़कियों की स्कूल का जो ये रिजर्वेशन प्लॉट था, उसके बारे में मैंने भी मांग किया था, मैंने भी उसके लिए विरोध में था। हम गार्डन के विरोध में नहीं है, आप गार्डन में, हम तो चाहते कि हमारे शहर में खूबसूरत गार्डन हो, गार्डन के इसमें हम इसके विरोध में नहीं। हम ये चाहते कि जहाँ पे स्कूल का वो है रिजर्वेशन, वहाँ स्कूल बनना चाहिए, जहाँ गार्डन का वो है वहाँ गार्डन बनावे।
क्यों नहीं बने?
बस ये हमारी मांग है प्रशासन से, और इसके ऊपर वो होना कार्रवाई करना चाहिए थाना महानगर पालिका।
बोलो।
मैं तो ये बोलना चाहता हूँ कि
अच्छा भाई एक लाइन इनसे ले लो भाई, हमारे शोएब भाई से
हाँ बोले।
सुनो, मैं ये बोलना चाहता हूँ कि वो जो घास वाला कंपाउंड का
हाँ
एक शोएब भाई को लाइन दे दो बोलने के लिए।
जो बनाया गया है बच्चों का गार्डन, अगर वो वहाँ पे गार्डन बनता एक सही तरीके से, लीगल तरीके से, तो बहुत खुशी थी। लेकिन जिन्होंने वहाँ पे अपना पैसा लगा के प्रचार किया है उनके ऊपर MRDP लगाना चाहिए, FIR होना
प्रचार करना, FIR होना चाहिए, FIR होना चाहिए।
हम बता रहा हूँ, उसकी जानकारी भी नहीं है म्यूनसिपलिटी में अभी तक कि वहाँ गार्डन है।
चाहिए। और अभी तक जानकारी भी
सबसे बड़ी बात यह है कि वहाँ पर अभी तक के म्यूनसिपलिटी को पता ही नहीं है कि वहाँ गार्डन है।
2 दिन का जो ड्रामा तैयार करके वहां पर ओपनिंग की गई,
एक सेकंड,
म्यूनसिपलिटी को ये चीज पता ही नहीं है कि वहाँ पे गार्डन है। जावेद भाई के नाम से RTI में लिख के दिए कि वहाँ पे गार्डन के बारे में हमको कोई जानकारी नहीं है।
म्युनिसिपालिटी ने लिखित में आंसर दिया है कि वहां पर हमको पता ही नहीं, और यहाँ पर शहर में कितनी धांधली की गई, 2 दिन
हम लोग RTI अभी आपको भेज देंगे।
3 दिन के पहले मैंने कमिश्नर साहब को मिला और उनका ही जवाब मैंने दे के आया। उन्होंने कहा था हमको सबूत चाहिए, तो मैंने उनको सबूत दिया।
जावेद वहाँ गार्डन है ही नहीं।
तो अब उनके ऊपर MRDP होना चाहिए, FIR होना चाहिए। परसों मैंने सर को बात करके आया हूँ।
और सबसे बड़ी बात यहाँ से एक सिपाही को ले आके वहाँ पे बिठा दिया गया है।
2 मिनट दे
हाँ, उसकी भी तकरार,
हाँ
यहाँ बच्चे लोग की सिक्योरिटी के साथ खेला जा रहा है।
लेकिन जब TMC को मालूम ही नहीं वहाँ पे गार्डन नहीं है तो TMC अपना सिपाही कैसे भेज रही है?
अरे जावेद 1 मिनट,
अब वही तो हमारी लड़ाई हुई।
सवाल पूछना।
ओके सर, ये बहुत बड़ा सेंसिटिव मैटर है। अभी आज यहाँ पे पूरे MIM की टीम यहाँ पर आई थी, एक विजिट पे मेरे को नहीं लगता कि यहाँ पे कोई ज्यादा फर्क पड़ने वाला है। तो अभी आगे आप लोग क्या करने वाले हैं?
जैसे कि आप लोग ने देखे कि हमारे सदर साहब आज हमने हंगामी दौरा किए SaifPathan साहब के साथ में, और एजुकेशन जो मिनिस्टर है हमारे, उनको हमने लेटर दिए, उनसे अपॉइंटमेंट लिया है। बस कुछ ही दिनों में इंशाल्लाह उनका अपॉइंटमेंट मिलेगा और हमारे सदर साहब के साथ में हम जाके यहाँ जो हमारे जो हाल है शहर के म्यूनसिपलिटी स्कूल के, वो उनके सामने हम पेश करेंगे। और जो सुधार लाने के लिए, खास करके जो उर्दू स्कूल के लिए जो सुधार लाना चाहिए म्यूनसिपलिटी, उसके बारे में हम मांग करेंगे एजुकेशन मिनिस्टर से।
सुधार लाने के लिए
आपने यहाँ पर दौरा किया, जो कंप्यूटर क्लासेस है उसमें कंप्यूटर का कुछ है नहीं, सिर्फ उसके लिए जो है बताया जा रहा है कि एक टीवी है, उसके ज़रिए बच्चों को दिखा के सिखाया जा रहा है। तो जब तक वो लोग प्रैक्टिकली नहीं करेंगे तो उनको आएगा कैसे?
मैं वही बोल रहा हूँ ना कि बहुत फिक्र की बात है। अभी हम लोग की जब मुलाकात होगी इंशाअल्लाह ताला, तो हम लोग यहाँ पर यानी कंप्यूटर रूम बनाने के लिए साइंस का
नहीं, जो टीचर जो अध्यापक थे उन्होंने क्या बताया आपको,
उन्होंने बताया है कि यानी हमारे को 2 टीवी दी गई है, 2 टीवी दी गई है, हम ऑनलाइन उनको सिर्फ दिखा देते।
बच्चों को सिखाते कैसे?
तो हमने भी वही सवाल किया कि प्रैक्टिकल कैसा होता है उनका, वो कीवर्ड्स कैसे पकड़ते, वो आगे जब यानी जब यहाँ से वो पास आउट करके जाएंगे, वो सेकेंडरी में जाएंगे, वहाँ पर भी ये सुविधा नहीं है। उसके बाद जैसे कि अभी आपने देखा कि अंदर हमको पता चला कि यहाँ से एक बच्ची ने नीट में पार्टिसिपेट किया और उसने टॉप किया नीट में। तो वैसे बच्चे जब आगे कोई फील्ड चुनते जहाँ पर कंप्यूटर साइंस वगैरह में जब ज़रूरत पड़ती तो उनका क्या होगा, तो उसके लिए भी हम मांगनी करेंगे कि जो बजट जो यानी जैसा बजट से उसमें कुछ यानी इसके लिए स्पेशल बजट्स लाए जाए, इस यहाँ पर इसको स्पेशल रूम्स तैयार किए जाए और बच्चों को स्पेशल ट्रेनिंग दी जाए, एक परफेक्ट लैब
लैब की भी भाई,
नहीं, अगर वो सिखा रहे हैं टीवी के जरिए दिखा के ही सिखा रहे हैं, लेकिन सिखाएंगे कैसे? वो बोल रहे तो वाईफाई है ही नहीं।
नहीं, इंशाअल्लाह ताला वो वाईफाई के लिए जैसा मैंने अभी बात की है, मैंने इंशाअल्लाह ताला वो वाईफाई वहाँ पर हम लोग हमारी तरफ से दे रहे हैं, इंशाअल्लाह लाइफ टाइम के लिए हम फ्री देंगे वो बच्चों के लिए।
लाइफ टाइम के लिए।